Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Mithe. In this video we are going to talk about Vedic Age. Episode 11 है ये और एपिसोड 10 की PDFs आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगी। एपिसोड 11 की भी आज आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएंगी हमारे Telegram चैनल पे। वैदिक एज के बारे में हम पढ़ रहे थे। शुरू करने से पहले आपको बता दूं, हमारे सभी NCERT Courses के लिए टेस्ट सीरीज फॉर्मेट में क्वेश्चंस आते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में आप जा सकते हैं और हमारे दिए गए नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। अर्ली वैदिक पीरियड, देखिए हमने नाइन्थ और टेंथ एपिसोड में लिटरेचर के बारे में पढ़ा था वैदिक एज की, जिसमें हमने अर्ली वैदिक एज की लिटरेचर पढ़ा, फिर हमने लेटर वैदिक एज की लिटरेचर पढ़ा। तो हमने देखा कि अर्ली वैदिक एज में आपके संहिताज, जिनको वेदास कहते हैं, ब्राह्मणास थे, उपनिषद थे और अरण्यकास थे। उपनिषद को वेदांता भी कहते हैं। तो हमने देखा ये चार बहुत ही मेजर टेक्स्ट थे। फिर हमने देखा लेटर वैदिक एज में और डेवलप होते गए, जैसे आपके महाकाव्य जिसमें रामायण, महाभारत आ गई, उपवेद जो आपके ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अजुर, अथर्ववेद है, इनके उपवेद भी होते हैं, वो भी बाद में हमने देखे। फिर हमने देखा कि स्मृतिज आई, मनुस्मृति जो सबसे ओल्डेस्ट है। ऐसे हमने जो है फिलोसफी जो दर्शनास वाले टेक्स्ट भी देखे। तो ऐसे हमने टेक्स्ट वाला जो है कंप्लीट किया। इसमें हम पढ़ रहे हैं अर्ली वैदिक पीरियड में ज्योग्राफिकल एरिया के बारे में। ज्योग्राफिकल एरिया की मैं बात करूँ तो अर्ली वैदिक पीरियड के बारे में हमको ऋग्वेदा से ही पता चलता है। It is the only source of knowledge for this period because it mentions the names of rivers and mountains. करीब करीब 40 नदियों के बारे में जिक्र ऋग्वेद ने किया है। Sapta Sindhu in which Aryans were confined comprises Sindhu and their tributaries. Sapta Sindhu, the land of seven rivers, यहाँ पे इसकी ट्रिब्यूटरीज भी हैं। सिंधु यानी इंदस, अभी मैं बताऊंगा सारी नदियों के नाम। तो इंदस की जो ट्रिब्यूटरीज हैं, झेला, झेलम, चेनाब, रवि, ब्यास, सतलज, ये सारी अभी मैं ट्रिब्यूटरीज के और उनके एंशिएंट इंडिया में क्या नाम थे वो भी बताऊंगा। तो इसके जो ट्रिब्यूटरीज थीं उनको मिला के सप्त सिंधु कहा जाता था और आर्यंस यहीं पे कन्फाइन थे, यहीं रहते थे। अकॉर्डिंग टू ऋग्वेदा, ऋग्वेदा की माने तो मोस्ट मेंशन्ड रिवर सिंधु थी, सबसे पवित्र I mean pious river Saraswati थी। और गंगा का भी मेंशन एक बार हुआ और यमुना का तीन बार हुआ। तो प्रश्न यहीं से ही पूछे जाते हैं, they will ask questions like सबसे मेंशन्ड रिवर कौन सी थी, तो आप बोलेंगे सिंधु। सबसे पायस रिवर, क्योंकि कितने हायम्स, कितने अच्छे अच्छे श्लोक उस नदी के संबंध में कहे गए, वो थे सरस्वती। गंगा का एक बार मेंशन हुआ। तो ऐसी चीज़ें आप बार बार पढ़ेंगे तो याद हो जाएंगी। ये आपके सामने पेश है टेबल अर्ली वैदिक रिवर्स, जो आप देख सकते हैं ऋग्वैदिक नेम सिंधु था, बाद में इंदस हुआ आज का, पंजाब में थी। वितास्ता झेलम, असिकनी, अगर आपने Geography में रिवर्स पढ़ी होंगी तो आपको पता चल रहा होगा कि इंदस, झेलम, चेनाब, रवि, ब्यास, सतलुज जिस तरीके से ट्रिब्यूटरीज है और इंदस ये जाके इंदस में मिलती हैं पंजाब वाले रीजन में, तो वो अब उस टाइम पंजाब थोड़ा बड़ा था, पहले जो है अभी थोड़ा सा पंजाब पाकिस्तान में भी है। तो अगर मैं उस रीजन की बात करूँ जहाँ पे आर्यन रहते थे, तो उस रीजन में जिसको सप्त सिंधु बोलते थे उसमें इंदस की ट्रिब्यूटरीज थीं सत, ठीक है। और उस टाइम सरस्वती नाम की नदी भी थी राजस्थान में, अब तो माना जाता है कि अब तो नहीं है, डिसअपियर हो गई, लेकिन दृष्टावती भी थी। घाघर अब कहते हैं इसको, कुभा, काबुल, सब, सुवस्तु, सवती, स्वाति, क्रुमु, कुर्रम, गोमती, गोमल। तो लास्ट की इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी राजस्थान और पंजाब की याद रखेंगे तो काफ़ी फ़ायदा होगा एग्जाम के लिए। फिर हमने देखा कि दस राजन वार भी होता है अर्ली वैदिक पीरियड में। दस राजन, टेन किंग्स, दस राजा, ten kings, the battle of ten kings. और लड़ाई किस किस के बीच में हुई? दस राजा थे और एक तरफ सुदास थे। दस राजाओं में आपके पांच पुरुष यदुस, तुर्वसुस, अनुस, धर्युस थे और पांच अलिनास, पक्तास, सिबिस, विशनलीस, विशनीन्स थे। नाम याद रखने जरूरी नहीं है, परंतु शुरू के पांच अब पढ़ लेंगे तो वह बेहतर है। जैसे पारुस, यदुस, तुर्वसुस, अनुस और धर्युस इंपॉर्टेंट है। किससे लड़े इन्होंने? एक तो पारुष्णी रिवर पे लड़ा। पारुष्णी मतलब टेबल में देखिए रवि, रवि नदी पे लड़ाई हुई जिसमें सुदास, जिनके खिलाफ ये दस राजा लड़ रहे थे, सुदास भारता किंग थे, तितुसुस थे, तो वो जीते, दे इमर्ज्ड विक्टोरियस। Polity की अगर मैं बात करूं तो आप सब लोगों ने पढ़ा था हड़प्पा में किस तरीके से सीटाडेल में बड़े रिच क्लास, इतने भी रिच नहीं थे कि महल ही बना लिए, ना महल थे, ना टेम्पल थे, ना बड़ी बिल्डिंग्स थी, बस एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग्स थी, बड़े बड़े कोर्टयार्ड थे, ये सब सीटाडेल पे बनता था। जो ऊंची आप, आपने देखी होगी अगर वीडियो मेरी और आपने पढ़ा होगा Ancient History तो आपको पता होगा कि प्रशासन वैसे ही वहाँ पे चलता था जहाँ पे अब बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स और अलग रहते थे वे लोग। वैसे ही यहाँ की अगर Polity की बात करूँ तो एक सिक्वेंशियल Polity है इसमें, Polity इसमें हायरार्की बढ़ती चली गई। हड़प्पा से अगर ऋग्वेदक, वैदिक एज तक की बात करूँ तो हायरार्की बढ़ गई है। जैसे सबसे पहले आता है कुला, जिसका हेड होता है कुलापा, मैं बताता हूँ आपको जूम करके, जिसका हेड होता है कुलापा। फिर होता है आपका ग्राम, जिसका हेड होता है ग्रामणी, विष, विस्पति, और ये जो विष है इससे ही आपका वैश्या निकल के आया, जो आपने पढ़ा होगा पुरुषोक्ता, जो ऋग्वैदिक में टेंथ मंडल में मेंशन्ड है, ऋग्वेदा जो है आपका, उसका जो दसवां मंडल है उसमें पुरुषोक्ता दिया हुआ है, उसमें चार कास्ट, चार वर्णा के बारे में बताया हुआ है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। तो वैश्य जो है वो इस विष से निकल के आया है, क्लैन से, ठीक है। जन, जन का हेड कौन? गोपा, यानी उसको गोपति भी कहते हैं। और सबसे लास्ट में सबसे बड़ा राष्ट्र, देश, जिसको हेड कौन करता है? राजन। तो सिक्वेंशियल फॉर्मेट में याद रखेंगे, ऐसी मैं आशा करता हूँ आपसे, और रिवीजन भी करेंगे, ऐसी आपसे मैं एक आशा रखता हूँ। रिवीजन करेंगे तो आपको सारी चीज़ें याद वैसे भी हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, गवर्नमेंट की फॉर्म पैट्रियार्च चलती, पिता मेल की डोमिनेंस थी, मोनार्की थी, नॉन मोनार्कियल पॉलिटिक्स भी थी, यानी कि कुछ लोग ही राज कर रहे हैं बहुत सारे लोगों पर, वो भी था। और कई जगह देखा गया कि असेंबलीज भी थी, यानी कि कुछ लोग राज नहीं कर रहे बल्कि बहुत सारे लोगों का ग्रुप है जो एक दूसरे की पावर को चेक करते हैं, किसी को डोमिनेंस नहीं करने देते, तो नॉन मोनार्कियल पॉलिटिक्स भी थी। हालांकि सब जगह हेरिडिटरी बेस्ड भी था, मतलब राजा का बेटा ही राजा बनेगा, और वो भी लॉ ऑफ प्रीमोजिनिचर, प्राइमोजेनिचर, यानी कि सबसे बड़ा बेटा बनेगा। तो, तो हेरिडिटरी मतलब मेरे खानदान में मेरे खून का रिश्ता ही जो होगा राजा बनेगा। लेकिन प्राइमोजेनिचर, लॉ ऑफ प्राइमोजेनिचर, प्राइमोजेनिचर का कानून मतलब कि बड़ा बेटा, eldest son will be the king. समझ में आ रहा है? पुरोहित, अच्छा कुछ इंपॉर्टेंट ऑफिशियल्स हैं यहाँ पे, वैसे तो बहुत कम है, लेकिन देखा गया मेन जो थे तीन थे। पुरोहित यानी domestic priest, he was the friend, philosopher and guide of the king. फिर आपके थे सेनानी, आर्मी चीफ, फिर ग्रामीणी, हेड ऑफ द विलेज। याद रखिए ये तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। हालांकि हम अर्ली वैदिक एज की बात कर रहे हैं, लेटर वैदिक एज में और भी ऑफिशियल्स आएंगे, परंतु अभी तो इतने ही महत्वपूर्ण थे। और इंपॉर्टेंट अगर एस्पेक्ट की मैं बात करूं तो उस टाइम इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, तो सेनाएं थी वो फुट सोल्जर्स थी, रथ भी थे। हालांकि फुट सोल्जर्स की काफ़ी डोमिनेंस थी, घोड़े नहीं थे, हॉर्सेस इतने नहीं थे। जैसे कि अगर मैं इंडो ग्रीक्स या किसी की बात करूं, अपने सेंट्रल एशियन जो इन्वेडर्स थे, इंडो ग्रीक्स, कुशन्स, ये लोग क्या हुआ कि बाद में अगर हम पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये लोग हर सोल्जर को एक हॉर्स दे दिए, यानी फुट सोल्जर्स नहीं थे, हॉर्स सोल्जर्स थे, तभी वो इन्वेड कर पाए बाद में कुशन वगैरह। लेकिन अभी हम पढ़ रहे हैं ऋग्वेद, वैदिक एज, तो इसमें हमारा सोर्स क्या है, ऋग्वेद। इसमें हमने देखा, पढ़ा तो जाना कि आर्मी जो थी वो फुट सोल्जर्स थी, कुछ रथ थे राजा के पास, लेकिन बाकी आर्मी फुट पे लड़ती, फुट पे चलती थी और लड़ती थी, घोड़े नहीं थे इतने। वुड, स्टोन, बोन, मेटल्स हथियार में इस्तेमाल होते थे। राजा की रिलीजियस ड्यूटीज़ भी थी और वो ऑर्डर और मॉरल वैल्यूज़ को एस्टेब्लिश करने का, एस्टेब्लिश जो थी उसको अपहोल्डर करने का काम करता था। It he upholds the moral values, नैतिकता को बनाए रखने का काम राजा का था।
और इस रिलीजियस ड्यूटीज़ को निभाने के लिए उसको ज़रूरत पड़ती थी पुरोहित की। And that's why I said earlier that purohit domestic priest was the first ranking office, uh, first ranking official and the guide philosopher of the king. समझे? ऋग्वेद, अब मैंने, मैं आपको ये भी कहा था कि कुछ जगह मोनार्ची भी थी, कुछ जगह नॉन मोनार्चियल भी था। नॉन मोनार्चियल जहाँ था वहाँ पे असेंबलीज थी, राजा मनमर्जी ऐसे कुछ भी नहीं कर सकता था, उसका डिसीजन डिपेंड करता था सभा, समिति, विधाता, गण जैसी असेंबलीज पे। And one of the most important assemblies was sabha. सभा में कुछ ही लोग थे, प्रिविलेज्ड और इम्पोर्टेंट इंडिविजुअल थे, जो चेक करते थे कि राजा गलत काम तो नहीं कर रहा। उसका काम है मोरल वैल्यूज़ को अपहोल्ड करना, नैतिकता को बनाए रखना, क्या वही कार्य राजा के द्वारा किया जा रहा है नहीं किया जा रहा। और कुछ क्राइम भी होते थे उस टाइम पे, चोरी चकारी कर लेता था, कि धोखाबाजी कर लेता था, ठीक है। उस टाइम धन तो था नहीं, मेटलिक मनी तो आई नहीं थी, और लैंड ओनरशिप भी नहीं थी। देखो मैं एक बात बताता हूँ आपको, उस टाइम काऊ बहुत इंपॉर्टेंट होती थी। हम आगे पढ़ेंगे, अभी अभी हम जब सोसाइटी और रिलीजन पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि ज़मीन से ज़्यादा काऊ की कीमत थी। यानी आप मेरी ज़मीन पे आके बैठ जाओ, मैं आपको कुछ नहीं बोलूँगा, लेकिन ज़मीन पे अगर आप मेरी गाय को उठा के ले जाओ तो फिर मैं आपको मार दूंगा। तो वो stealing of cattle was one of the biggest crime. गायों काऊ को बिल्कुल पायस माना जा, पवित्र माना जाता था और बिल्कुल ऐसे प्योर माना जाता था और उनको बिल्कुल कोई जो है हार्म नहीं पहुंचा सकता था। बाद में लैंड ओनरशिप आनी शुरू हुई तो चोरी चकारी जो होती थी वो मनाती, स्टीलिंग ऑफ कैटल और क्राइम था, चीटिंग भी एक क्राइम थी और सजाएं भी बहुत खतरनाक होती थी। जैसे, अ, मतलब ऐसे कैपिटल पनिशमेंट दे दी जाती थी चोरी चकारी में, और कई जो है वहाँ पे सजा राजा के द्वारा दी जाती थी। हालांकि मैंने कहा कि सभा समिति विधाता गण उस पर थोड़ा सा पावर कंट्रोल करने का कोशिश करते थे। तो गाइज़ ये थी आज का हमारा एपिसोड 11। कल हम फिर मिलेंगे आपके साथ, तब तक के लिए गुड बाय।